सूखे nariyal ke ladoo आपने कई बार खाए होंगे, एक बार कच्चे nariyal ke ladoo बनाकर देखिएगा फ्रेंड, बहुत अच्छे बनते हैं। नमस्कार, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी अपनी रसोई में। आज मैं लेकर आई हूँ कच्चे nariyal ke ladoo. आशा करती हूँ आपको रेसिपी पसंद आए। पसंद आने पर प्लीज़ इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिएगा। आज हम बनाने वाले हैं कच्चे नारियल और मावा के बहुत ही अच्छे लड्डू। बिना देरी के चलते बनाते हैं यहाँ पर लड्डू। तो लड्डू तो यहाँ पर मैंने लिए हैं दो नारियल। यहाँ पर मेरे पास दो नारियल साबुत वाले हैं और ये मंदिर वाले हैं, पूजा वाले नारियल है। यानी कि नवरात्रों में जो मंदिरों से नारियल मिलते हैं ना, उसका हम नमक वाली चीज़ें तो नहीं बना सकते, लेकिन लड्डू वगैरह हम ज़रूर से बना सकते हैं या फिर बर्फ़ी। अब मैं सबसे पहले आपको नारियल तोड़ना बताऊंगी। नारियल में ना नेचुरल तरीके से तीन लकीरें होती है, तो बीच में से किसी भी हैवी चीज़ से आप मारिएगा तो एक जैसे दो फाड़ होती है इसकी, इधर उधर बिल्कुल भी नहीं टूटते, परफेक्ट टूटते हैं। तो देखिए परफेक्ट हमारे दोनों नारियल अलग अलग पीस हो रखे हैं। इस तरीके से आप बीच में मारोगे ना तो एक ही सामने मारना है। तो नारियल तो हमारा टूटते टूट गया है। अब क्या करेंगे, इसके छिलके हटा लेंगे। इसके छिलके हटाने भी बिल्कुल आसान है, जैसे हम आलू वगैरह के छिलके हटाते हैं ना, तो कच्चा नारियल है, इसके छिलके भी आसानी से हट जाते हैं। तो सारे छिलके हमने जितने भी नारियल के हैं, ये अच्छा भी नहीं लगता यहाँ पर लड्डू में, तो हमने सारे अब हम क्या करेंगे, छोटे छोटे इसके टुकड़े कट करेंगे, क्योंकि हम इसको ग्राइंडिंग जार में पीसेंगे ना, तो यदि यदि बड़े टुकड़े रह गए ना तो कहीं ना कहीं इसके छोटे बड़े टुकड़े रह जाएंगे। तो इस तरीके से आप पतले पतले इसको कट कर लीजिएगा, बहुत आसानी से पीस जाते हैं और फटाफट हो जाता है। तो हम ऐसे ही इसके सारे टुकड़े कट कर लेंगे। अब हम डालेंगे इसको तुरंत ही यहाँ पर। अब बारीक सा कट करने के बाद हम क्या करेंगे, तुरंत निकाल डालेंगे इसको ग्राइंडिंग जार में। तो कोई सा भी ग्राइंडिंग जार में आप इसको ग्राइंड कर सकते हो। अब इसको हम बारीक सा, या तो ज़्यादा बारीक भी मत कीजिएगा, ज़्यादा मोटा भी मत रखिएगा, नॉर्मल तरीके से हम इसको ग्राइंड करेंगे और फटाफट हो जाता है काम भी। बस एक दो बार आप मिक्सी चलाइएगा तो फटाफट ये देखिए। तो मैं एक से दो बार इसको ग्राइंड कर ली थी, दो बार में मेरा ये अच्छे से ग्राइंड हो गया। एक बार में नहीं आएगा तो दूसरी बार हम इसको ग्राइंड करेंगे। अब चलते हैं गैस की तरफ, इसको रख देते हैं, फटाफट करते हैं इसको भूनने की तैयारी। तो इसको चाहिए, मैं यहाँ पर कढ़ाई ले रही हूँ। अब क्या करेंगे, नेचुरल यहाँ पर इसमें नारियल में तो क्या होता है कि नेचुरल यहाँ पर तेल होता है, लेकिन हम थोड़ा सा इसमें घी में अच्छे से इसको खुशबू भी आएगी, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और ये भून भी जाएगा अच्छा अच्छा। अब क्या करेंगे हम, मैंने देसी घी का इस्तेमाल किया, अब तुरंत डाल देंगे इसमें और अच्छे से नारियल के साथ मिला लेंगे। तब तक भूनेंगे तब जब तक इसका पानी सूख ना जाए। बस गैस का फ्लेम आप लो टू मीडियम पे रखिएगा, लगातार इसको चलाते रहेगा, बहुत ही जल्दी इसका पानी सूख जाएगा। ज़्यादा पानी नहीं रहता इसमें, क्योंकि इसमें हमने यहाँ से इसके छिलके वगैरह हटाए थे तो इसमें पानी की मात्रा कम ही थी। बस कच्चे नारियल का एक बार आपने इस तरीके के लड्डू बना के दिए ना तो बहुत ही अच्छे लगे, बहुत सॉफ्ट होते हैं। अब भूनते टाइम आप गैस का फ्लेम बिल्कुल लो टू मीडियम पे रखिएगा। जब तक हमारे भुन रहा ना, हम क्या करेंगे, फटाफट से पीस लेते हैं इसके साथ फ्लेवर वाली चीनी।
और यदि यदि हमारे पास यहाँ पर मिल्क मेड होगा ना तो हम इसको स्किप कर देंगे चीनी को। तो यहाँ पर मैं इलायची भी साथ में यहाँ पर पीस लेती हूँ और फटाफट से इसको फिर ग्राइंड कर लेंगे। चीनी का एक पाउडर बना लेंगे। तो हमने चीनी का पाउडर बना लिया है, रख देते हैं इसको एक कटोरी में। और जितना स्वीट आप खाते हो, यानी कि जितना आपको चाहिए उतना यहाँ पर आप पी सकते हो। अब इसको रख देते हैं, एक तैयारी हम और कर लेते हैं। फटाफट से लेते हैं यहाँ पर मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालने से क्या होता है, जो हमारा नारियल है ना उसमें बॉन्डिंग आएगी, नेचुरल बॉन्डिंग आ जाएगी। तो हमने यहाँ पर दूध क्या करना है, इसका एक घोल बनाना तो मेजरमेंट के साथ दूध डालिएगा, ज़्यादा दूध मत डालिएगा। चार से पाँच चम्मच के बराबर, ढाई चम्मच मैंने यहाँ पर मिल्क पाउडर लिया है। कोई सा कंपनी का भी आप ले सकते हो। जैसे हम जानते हैं कि नारियल में तो नेचुरल स्वीटनेस होती है, और वैसे ही मिल्क पाउडर भी, मिल्क पाउडर भी मिल्क से बनता है, यानी कि सुखाकर। तो हमने इसमें बाद में चीनी की मात्रा कम करेंगे, लेकिन हमने ज़्यादा पतला इसका घोल नहीं करना है। इसी तरीके से बॉन्डिंग देगा। तुरंत ही डाल देते हैं। यहाँ पर दो से तीन मिनट हो गए हमको नारियल को भूनते टाइम, इसका पानी बिल्कुल भी सूख गया। अब तुरंत ही डाल देते हैं यहाँ पर मिल्क पाउडर, इसका घोल डाल देते हैं और थोड़ी देर इसको मिला लेंगे। उसके बाद ही हम यहाँ पर चीनी डालेंगे, लेकिन इसका पानी भी अच्छे से यहाँ पर सूख जाना चाहिए और ये अपने आप ही यहाँ पर मिल जाएगा नारियल के साथ। तो फटाफट से हमने इसको भी मिला लेना है। गैस का फ्लेम हमने ध्यान रखना है, बिल्कुल भी हाई पे मत रखिएगा, नहीं तो इसका कलर क्या हो जाए, डार्क हो जाएगा, जो दिखने में भी अच्छा नहीं लगता है। तो नेचुरल कलर रहेगा तो बिल्कुल गैस का फ्लेम आप लो टू मीडियम पे रखिएगा, फटाफट ही हो जाता है काम, ज़्यादा समय नहीं लगता है nariyal ke ladoo बनने में। तो देखिए अच्छे से यहाँ पर जो हमने मिल्क पाउडर और दूध का एक घोल बनाया था वो भी अच्छे से सेट हो गया। अब तुरंत ही डाल देते हैं यहाँ पर चीनी। चीनी का इस्तेमाल आप कम भी कर सकते हो। काफ़ी लोगों को क्या होता है कि यहाँ पर इलायची का पाउडर जो फ्लेवर अच्छा नहीं लगता है यहाँ पर, तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। यहाँ पर नारियल का लड्डू ऐसे भी खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं, तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। और डालना चाहते हो तो इसी तरीके से जैसे मैंने फटाफट से यहाँ पर चीनी के साथ इसको ग्राइंड किया था, आप इसी तरीके से इसको ग्राइंड कर सकते हो। फटाफट से हमारे लड्डू बन के तैयार हो गए हैं। अब क्या करेंगे, निकाल लेते हैं इसको किसी थाली या प्लेट पर, थोड़ी देर इसको ठंडा होने के लिए रखेंगे। चीनी को डालने के बाद ना नारियल का बुरादा यहाँ पर ज़्यादा हमने भूनना बिल्कुल भी नहीं, नहीं तो इसमें से ना चीनी यहाँ पर मॉइस्चर छोड़ देगी और ये और लिक्विड हो जाएगा। तो बस इतना ही रखना, हम तुरंत ही निकाल देते हैं थाली या प्लेट पे। थोड़ी देर इसको ठंडा करने के लिए रखेंगे, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। और फटाफट से बना लेते हैं इसके लड्डू। देखिए अब बना लेते हैं इसके लड्डू। यदि आप भी कभी दूध रख के गैस पर भूल गए हो मेरी तरह, तो आपका भी बन जाएगा इस तरीके का मावा। जी हाँ, मेरा यहाँ पर इसी तरीके का कल कुछ हुआ था, मैंने दूध रख दिया था और वो तो गैस का फ्लेम मैं लो पे रखती हूँ, इसलिए यहाँ पर भूल गई थी। बाद में देखा तो इसका मावा बना है, तो वो मावा अच्छे से काम भी आ रहा है, ताज़ा और फ्रेश भी है, कल का ही है। और फटाफट क्या करेंगे हम, मैंने कुछ यहाँ पर ड्राई फ्रूट भी कट कर लिए थे, ज़्यादा बारीक भी नहीं कट कर रहे हैं, आप चाहिए तो इनको डाल भी सकते हो, नहीं तो इनको पूरी तरह। तो अब ज़्यादा देर नहीं करते हैं, फटाफट बना लेते हैं इसके लड्डू। अब मिश्रण लेंगे हाथों में, ज़्यादा ठंडा भी नहीं है ये और ज़्यादा गर्म भी नहीं है। और इसमें हमने हाथों में ना यहाँ पर तेल घी लगाने की भी कोई आवश्यकता नहीं है। फटाफट ऐसे ही इसमें नेचुरल तेल तो होता ही नारियल में, हमने घी का इस्तेमाल भी किया था थोड़ा सा। अब बीच में थोड़ा सा यहाँ पर क्या करेंगे, वो डालेंगे मावा।
जितना आपको भरना है उतना आप भर सकते हो, बहुत ही अच्छा लगता है। थोड़ा सा ड्राई फ्रूट भी डालना चाहते हो तो डाल दीजिएगा, मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक टुकड़ा बादाम के या फिर काजू के। ऐसे ही इसको बंद करेंगे, आसानी से हो जाते हैं। किसी भी व्रत या त्यौहार पे इस तरीके के नारियल के लड्डू आप फटाफट बना सकते हो। रक्षाबंधन हो या फिर दिवाली या होली हो, कभी भी या मंदिर के कभी ऐसे बच जाते हैं ना नारियल, या नॉर्मल भी हमारे घर में कभी कच्चा नारियल बच जाता है तो इस तरीके से आप फटाफट से उसको यहाँ पर लड्डू बना सकते हो। मेरी कई तरीके की नारियल की रेसिपी यहाँ पड़ी है चैनल पे, आप उनको भी देख सकते हो। नारियल का तेल भी मैंने बना रखा है, शेयर किया है आपके साथ। तो देखिए कितना परफेक्ट हमारा फर्स्ट लड्डू बना है। इसी तरीके से हम सारे लड्डू यहाँ पर भर लेंगे, अंदर मावा भर देंगे, थोड़े से यहाँ पर ड्राई फ्रूट भी डाल देंगे। ना तो ये हाथों में चिपकता है क्योंकि नेचुरल तरीके से इसमें तेल होता है और फटाफट ही बन जाता है। बस थोड़ा सा ज़्यादा ठंडा मत कीजिएगा इसको। और यदि आपके पास यहाँ पर मिल्क मेड है तो आप मिल्क मेड के चीनी की जगह पर मिल्क मेड का इस्तेमाल कर सकते हो। तब आपको यहाँ पर मावा की ज़रूरत भी नहीं, और मावा है तो ज़रूर से डालिएगा। मेरा तो नेचुरल तरीके से यहाँ पर कल दूध बिल्कुल कम हो गया था। अरे होम मेड मावा है तो दिख भी रहा होगा इसका कलर भी। थोड़ा सा ड्राई फ्रूट अंदर से डालेंगे ना तो बहुत ही अच्छा क्रंची भी लगती है। नारियल एक ऐसा फल है जिसकी न्यूट्रिशियस वैल्यू कभी भी ख़त्म नहीं होती है। कई तरीके से आप उसको इस्तेमाल कर सकते हो, तो बहुत ही ज़्यादा इसमें न्यूट्रिशियस रहता है। तो आप ज़रूर से बनाइएगा इस तरीके के लड्डू यदि आपको पसंद आते हैं तो। तो हम ऐसे सारे लड्डू बना लेंगे फटाफट से जितने भी हमारे पास है। तो देखिए कितना हमारा दो नारियल में कितने सारे लड्डू एक साथ में बन के तैयार हो गए हैं फटाफट से। और ज़्यादा समय भी नहीं लगता, मुश्किल से यहाँ पर दस मिनट में आपके सारे लड्डू बन के तैयार हो गए। सारी प्रोसेस करने में दस मिनट भी नहीं लगता है। तो लड्डू बन के फटाफट तैयार हो गए हैं। जो हमने यहाँ पर ड्राई फ्रूट कट कर रखे हैं ना, इनको थोड़ा से ऊपर से लगा लेते हैं, दिखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। अंदर ये मावा वाले ताज़े फ्रेश कच्चे nariyal ke ladoo. आप किसी भी बार या त्यौहार पे इस तरीके के लड्डू बना सकते हो और व्रत में भी खा सकते हैं। तो नेचुरल तरीके से बनाए, मेरे तो यहाँ पर मंदिर के मिले थे। जब भी कभी पूजा के यहाँ पर नारियल बच जाते हैं, उनका हम नमकीन वाली चीज़ें तो नहीं बना सकते, लेकिन इस तरीके के लड्डू बना सकते हैं। और यकीन मानिएगा फ्रेंड, बच्चे भी बहुत अच्छे से खाते हैं इनको। अब लगा लेते हैं यहाँ पर ड्राई फ्रूट जितने भी हमने यहाँ पर कट करे। लड्डू बन के तैयार हो गए हैं। अब मैं एक लड्डू आपको थोड़ा सा यहाँ पर कट करके दिखाती हूँ। कितने मस्त हैं ये, एकदम से सॉफ्ट, मुंह में जाते ही घुल जाएंगे ये। देखिए अंदर से एकदम मावा से भरे हुए, बाहर है नारियल और ड्राई फ्रूट। देखिए तो आप कब बना रहे हो? मैंने तो बना लिया, आप कब बना रहे हो? आशा करती हूँ आज ये रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। और यदि रेसिपी अच्छी लगे ना तो प्लीज़ इसे लाइक दीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much friend.